आपने वाले सभी प्रकार से कामों की महनत में लगाता डूबने वाले मेरे सभी किसान भाईयों बहनों को सब को पढ़ाम करता हूं आपका स्वागत करता हूं अपनी मेहनत से, अपनी हिम्मत से, अपनी लगन से, अपने परिश्रम की पराकास्टा से पूरे छेतर में लगातार विकास के मामले में आप लोगों ने कदम से कदम मिला के जो सरकार के साथ चलना प्रारंब किया है और ऐसे विकास के मामलों के आपके सार्थी रहे पूर्व सांसद और हमारे यससवी विदान समाध्यक्ष श्रीमार नरें सिंगी तोमवर, जोड़ार अबिनेंदर करो श्रीमार नरें सिंगी तोमवर करो एक और सांसत हमारे बीच हमारे पालिटी के भी प्रदेश अध्यक्ष और भौत अच्छे जुजारू नेता सिर्मान विश्मुदत सर्माजी उन्ता भी वंदने अभी नंदने और आपके बीच में आपकी जवाबदारी से जैसे हमारा और आपका रिस्ता बनाएं कि यहां इस छेत्र में विकास करना है तो हमने सब प्रभारी मंत्रियों को अलग-अलग भेजा है वह यहां के बहुत सुव्योग कि हमारे प्रभारी मंत्री सिरी राकेश सुकला जी का इस अवसर पर जिनको मैंने मंत्री तो बनाया है लेकिन जिनने छेत्र की जनता के विकास के लिए एक संकल्प लिया कि मैं और मैं इस बात के लिए जोड़दार तालिवजा सिर्मारा राम निवास रावाची के लिए अभी विस्तार से मैं बोलुआ इनके बारे में जिनने अपने छेत्र की जनता के विकास के लिए अपने मन के संकल्प को यसस्वी प्रदान मंद्री नरेद मोजी जी के साथ जुड़ा पार्टी के साथ जुड़े मैं इनका स्वागत करता हूँ भी नंदन करता हूँ मंच पर ही विराजमान हमारे पूर विधायक भोले भंडारी हमने महाकाल की तरजिन को देखा है सीता राम आदिवासी जोरदार तालिव जाओ सीता राम जी के लिए मंच पर विराजमान श्रीमान विजयत उपे जी सुरेन जाड जी सीरमति कुद्दी भाई जी श्री ब्रजरास सिंघ चोहान जी श्री नरेन बिर्थरे जी तुरसन पाल जी पहलात भारती जी सीता राम बाथम जी नाम तो बहुत सारे पूरे पूरे मंच को प्रणाम करता हूँ जोरदार ताली वजा के सब का विरंदन कर दो नाम में कोई छुटेगा अच्छा नहीं रहेगा आज थोड़े समय की कमी पड़ी लेकिन हमने कहा है कि हमारे बीच आज का आना तो और आवस्यक था आज वीरपूर के इस छेतर में जब हम आएं तो यहां वीरपूर में आज सबसे बड़ी संयुक्त प्रबंदन समीतियों के लोगों के लिए और जब प्रबंदन समीतियों का कारेकरम करने आए तो पच्पन करोड की लागत से बहुत सारे विकास कालों की सोगात आपको देने का काम किया है अलग अलग पकार के बहुत सारे कामों का भूमी पूजन लोकारपन पता नहीं क्या क्या है मैं आज इस बात के लिए भी आपको बदाई देना चाहूंगा कि यहां लगबख सात करोड उनसतर लाग की लागत से वीरपूर पुड़ाय था असीता में नल जली ओजना का कारे का भूमी पूजन हुआ लोकारपन हुआ जोरदार ताली बजा इस बात के लिए और युवाओं के लिए चार करोड चोतिस लाग की लागत से सासकी काले जोरदार अभिनादन करो युवाओं के लिए ये सोगात मिलिये तीन करोड अठोटर की लाग की लागत से श्योपूर एम उच्छतर मादनी की द्याले सेसई पुरा में इसका उन्नेयन का काम कियागा अभिनादन करो ये नए काम के लिए एक सो एकत्तिस एक दस्मलों एकत काली बजा है एसदीम के इस नए कारेले के लिए भूमेपूजन 24 करोड की लागत से विजयपूर में 30 पिस्तरी सामुदाइक स्वास्त के इंद्र का अब सो पिस्तरी हास्पिटल में उन्नेयन कर रहा है जोरदार अभिनादन करो इस बात के लिए यही मांगा था ना आपन जाएगा आप मांगो तो सही जो जो मांगो के सब मिलेगा विजयपूर श्योपूर 24 गाओं में पी-एम जन्वन योजना के माध्यम से 14 करोड से अधिक की लागत के बहुत देशी केंद्रों का भी भूमी पूजन हुआ है जोरदार अभिन ने करो 14 करोड की लागत से जब यहां वन प्रबंदन समीति की बात कर रहे हैं तो वनों के अंदर विकास के लिए हमारी सरकार ने और अब तो खास कर यह सच्वी प्रदान मंद्री नरेंद मोदी जी का अभिन नन करो श्रीमा नरेंद मोदी जी का जिनके मन में यह भाव बनावा है कि आज मन के अंदर हमारे अपने भाईवे नगर निवास करते हैं अपनी जान जोखिम में डालते हैं जंगल में कोन कोन सी जानवर नहीं है लेकिन सारे जानवरों के बीज भी जो प्रकरती के साथ तालमेल करते हैं एक दूसरे के साथ जियों और जीनदों की भाव्ड़ा रखते हैं ऐसे में जो न्यूंतम जरुवत है बन ग्राम में भी तो उनकी फसल का अधिकार भी उने को मिलना चाहिए बे चने का अधिकार भी उने को होना चाहिए चिनता मत करो यह अधिकार भी आपको दिया जा रहा है सारे के सारे पावर आपको दिये जा रहा है पैसा एक्ट के माद्यम से एके गाओं के अंधर विकास के मामले में और आप तो और जोगार भाकि शाली हो आपकी तो चारों उंगली काई में बोलते हैं और सिर आप तो मैं वन के विकास की बात कर रहा हूं मैं भूली गया कि वन मंत्री आपको मिलगा जोरदार ताली बजाओ आपने फारेश कमिनिर्टर के लिए अगर बताओ आप तो मामा का घर और मा परोस ने आजाए तो अपनी तो डबल चांदी हो जाती है इससे वरिया क्या जगा होगी हमारे अपने वनों के अंदर विकास के मामले में अगर हमारी सरकार ने कुछ अच्छा करने का निर्णे किया है तो बन तो मंत्र प्रदेश में भोत है लेकिन बन का मंत्री एक ही विदान सबा में उसका नाम ए हमारी विजेपुर विदान सबा मुझे इस बात की प्रसंदता है जो स्योपुर जिले के अंडर और एक नी दोनी तीन नी जो जो विकास के मामले में आपने सपने देखें वैसे तो आप और भाकिसा लियों हमारी 230 विदान सबा है और 230 विदान सबाओं के लिए बी जिनको विकास का समुरक्षन चाहिए चाई पक्षका हो चाई विपक्षका सबको संगुरक्षण चाहिए और वो संगुरक्षण दिने वाले आप भागी सालियों आपको हमने अध्यक्ष भी इसी दिले के पुर्व सांसर्ची को दिया जोड़ार अध्यंदन करो माने नरेल सिंग्जी के लिए एक एक बारीक बारीक चीज की पकड़ उनको है एक एक काम क्या वोला आपने पेंटून पुल चंबल के उपर कहा बना थे कहा बन गया आपने कहा के वीरपूर में चंबल नदी पर सबलगवा अतार घाट से जो ब्रिज था पेंटून अब वो पूरा हो गया पक्का ब्रिज बन गया तो ये खाली काले जाओगे ये वापस यही लगाओ तो भाईया जब हमारे मानि नरेंसी जी कहे और राम निवास जी मांगे और सीता राम जी की इच्छा हो तो मुझे भी जैजे स्री राम ही करना पड़ेगा के नहीं करना पड़ेगा जब आपने कहा तो भाईया इसमें अच्छी बात है हमारे अपने ग्राम निवासियों को चंबल पे आने जाने के लिए अगर चंबल नदी पे पेंटुन पुल की जरवत है तो नंदी गाओं उकसे गवगाट और नदी के पार करने के लिए पेंटुन पुल भी यही बनाय जाएगा यही लगाया जाएगा हमारे लिए सबसे पहले छेतर की जंता का सुधार के साथ विकास का सपना और सपने के अंदर जो जो कलपना किये वो सारी की सारी चीजे देने की घोशना कर रहे हैं आपने कहा के वीरपूर नंदिगाओं से पेंटुन पुल तो मांगा है यह इसके लाब क्या है यह राजस्थान की करोली माता और सबाई मादोपूर तक आवागमन की सुधा मिलेगी जोरदार ताली बजाओं आपने भी बहुत अच्छा मुद्धा रखा है तैसील वीरपूर छेत्रक ग्राम पांचों से गौगाड तक चार किलो मिटर की सड़क आपने मांगी जिसकी लगबग 6 करोण की 600 लाग की लागत आएगी मैं यही से देने की गोश्ट ना करता हूँ यह सड़क भी आपके लिए बनाई जाएगी तैसील वीरपूर छेत्रा अंत्रक ग्राम पांचों से वाया वीरपूर तेली पुरा तक दबल सड़क सिंगल से काम नीचे लेगा दबल सड़क जोड़दार तालिय बजाओ यह सड़क भी यही से देने की गोश्ट ना करता हूँ लगवग थारा सो लाग की लागस से वनेगी यह एनेच पांसो बावन का भाग है जो वीरपूर बाइपास प्राप्त होने से प्रस्तावित होने से उक्त भाग को दोहरी लेंड करेंगे यार्थाद बाइपास के लिए इसका लाब मिलेगा यही है ना कोई बात नहीं जोड़दार काली वजा यह भी आपको देने की घोशना करते हैं तैसील वीरपूर छेतर अंत्रगत पोला हित गाउं मरलने में थड़ा बहुत उच्चारण का दोस हो तो माफी कर देना लेकिन आप तो आकड़ा पकड़ लेना कितने पैसे मंजूर कर रहा हो आपके काम की बात वही वाली है गाउं तो आपने मंगा वही मिलेगा बोलने का तोन थोड़ा उच्चा नीचा हो सकता अद्धिक जी माननी भाई साथ बाकि मेरे भाव भाव समझ रहो हो आप दोनों से लिए जाओं मैं दोनों आज से दिये जाओंगा हमारे आपके संबंधिये से आपने कहा पोला हिसे ग्राम सुम्रेरा तीन किलोमेटर की सीसी रोग ये भी छोटी मोटी मानते हैं नहीं पांसो लाग की लागत से चलो कोई बात नहीं ये भी देने की यही से भोशना करता ह और यह आपको बदय ज़राओं वीरपूर से धोरेट मिट्टी मुरम का मार यह बनाने की आपने वन गाओं के अंदर की मांग किये तो वन के अंदर भी आपके इस सड़क को बनाने की घोश्टना की जाती है आप फारेश डिपार्टमेंट से इसको बनाना सास की हाई स्कूल अर्रो दरी में नवीन भवन की निर्मान की घोश्टना करवा रहे हैं यह सिच्छाई बात की है चलो कोई बात नहीं हमारे बच्चे बच्ची पढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे यह भी बनाने की घोश्टना करते हैं इसमें भी कोई संकोश नहीं है कजबा वीरपूर में कालेज खोलने की बात कही है मुझे नहीं मालूम के कालेज के लिए हायर सेकेंडरी स्कूल किते हैं 20 किलोमेटर के छेतर में लेकिन कालेज में आएंगे तो बच्चे ही पढ़ेंगे चलो मैं परिक्षन कराके इसको भी बनाने की घोशना करता हूँ एक परिक्षन करवाएंगे इसका तैसिल वीरपूर ग्राम हीरापूर पीएम जेसवाई रोड से गुदारिया मिट्टी मुरम रोड पंचायज ग्रामिन विकास से जोड़दार अब जिंदन करो हैं तैसिल वीरपूर ग्राम अर्नोग में रोड से समाधिया पुरा गुर्जा वाले दागी बाबा तक या क्या नाम लाते ढूंड के दागी बाबा केसे हो सकते बाबा तो हमेसे अच्छे होते हैं दागी अच्छा यह मैंने इसलिए का माफ करना मेरे तो चरण दांगी बाबा जोड़दार अब दांगी बाबा तक आपने काम मांगा है यह भी मंजूर कर रहे हैं आपने हस्पिटल कहा है वीरपूर का समुदाइक उन्यन केंद्र का परिक्षण करके इसको भी बनाया जाएगा जोड़दार काली बजा करके अभिनंदन करे अपने इस पूरे काय करम का मैं यहां पर आया जब तो बहुत सारी बाते मुझे कही गई उसमें कहा गया कि हमारे भील बिलाला जाती के प्रमाइन पत्र नहीं बनते हैं यह प्रमाइन पत्र में तकलीब आ रही है तकलीब भी दूर की जाएगी कलेक्टर साथ ध्यान रगन हमारे बच्चे को परिशानी में आना चाहिए सबके साल्टिफिकेट आपको देना ही है जोड़दार अब जन दन करो यहीं से मैं भोष्टना कर रहा हूँ लगातार एक के बाद एक आपने कहा कि यहाँ पर एडिस्णल एस पी और एडियेम एसडीयम बेटिदे की विवस्था करना है हमारे अपने परिसीमन आयोग हमने गठत कर दिया परिसीमन आयोग के माद्यम से जिले पहसील संभाग सबी छेत्रों का परिशीमन करवा रहे हैं और परिशीमन के माद्यम से कि अबादी सिता राम जी के रहे आबादी करो आबादी 15 गांव हैं अरे सीता राम जी के तो मैं जैशीर राम कर देता हूँ उसमें क्या परिशानी हैं जैशीर राम आपने का कौन-कौन से गाओं में आबादी मांग रहे हैं जहां-जहां गाओं में बसने के लिए आबादी की कमी पड़ेगी कलेक्टर यहां बेठे हैं आप रसास्थिक अदिकारी सुन ले हमारे ग्रामें इंजन को परिशानी नहीं आना चाहिए ये जहाँ जहाँ मांगे महाँ हमको देने के प्रयास करने होंगे मैं यहीं से गोष्णा करता हूं इस सारी वबस्ता के लिए विकास के मामले में सरकार हमेशा जनता के साथ है गरीबों के साथ है किसादों के साथ है और हमने पहले भी कहा है कि हमारे लिए हमारा गाओं का आखरी से आखरी व्यक्ति बेठावा वो अत्यनत महत्व का है उसके जीवन में कोई परिसानी नहीं आना चाहिए इसलिए मैं पहले भी कई बारा आया हूँ कई सारी घोशना किये लेकिन जो घोशना करते हैं उसको हकीकत में उतारते हैं आने वाले समय में आप याद रखना यहां कोई बीमार पड़े किसी को हास्पिटल पहुचाना पड़े और हास्पिटल छोटा पड़ता है अभी तो वीरपूर विजेपूर की बात कर रहो अगर उठा करके वीरपूर विजेपूर के बजा है गौल्यर भेजना हो आगरा या भोपाल दिल्ली पहुचाना है हेलीकाप्टर से हम लोग ले जाएंगे हेलीकाप्टर की ववस्था करेंगे एर इंबुलेंस के माध्यम से ये सरकार गरीबों के भला करने वाली सरकार है हेलीकाप्टर में खाली पुराने कांगरेश के नेता अपने घर में उतारते थे ले जाते थे हमने सरकार में तई किया गरीब से गरीब आदमी का हक भी हर सरकारी ववस्था पे होना चाहिए और जब बीमार पढ़ जाए तब तो ओडबल दर्द हो जाता है ऐसे में अगर हवईजाज है आसपास में तो प्लेन उतरेगा और डाक्टर भी बेठा होगा नर्स भी बेठी हो होगी ताकि मरीज को कष्टनी हो अगर उसको सलाइन चड़िए आक्सियन चड़िए एसी के इसी श्थिती में अच्छे से अच्छे हस्पिटल में लिया करके उसका इलाज कराने की ववस्था हमारी सरकार ने तर्किया यह हमारी सरकार के भाव है व्यक्ति-गरी हो सकता है लेकिन मनुष्ट तो है किसी का भाई है किसी भाई बेहन का भाई है किसी पिता की संतान है यह चिंता अगर हम नहीं करेगे तो कोन करेगा और चिंता मत करना यह लगातार इंडस्ट्री का अंकलेव हम करते जा रहा हैं गवल्यर में भी हमने करी थी और भी छेत्रों में कर हैं लेकिन जिन-जिन छेत्रों में लगातार हमने अपनी और दोगिक निवेश की मिटिंग किये यह मिटिंग इसलिए कर रहे है कि आने वाले समय में यह व्रोजगार यह हमारे जितने हैं सब को रोजगार दिलाने की जवाबदारी हमारी सरकार की है यह वबस्ता हम कर रहा है और रोजगार दिलाने में भी जो आइटी पढ़ने वाले उनको आइटी में जाएगे जिनको एग्रिकल्टर में जाना है अर्था क्रसी के शित्र में जाना है तो क्रसी में वो अपने प्रगति करें किसीने का मैं दूद्दुवारी करता अपने पशुपालन का काम करता हूं हमारी सरकार ने निडे किया है हमारे जितने भी ग्रामी इंजन है जिनको घर में पशुपालन करने की आदत है उनको अपने पशुपालन करने में प्रोश्चान देंगे दस गाय से ज़्यादा जो रखेंगे उन सब को अरुदान दे करके उनका दूद उत्पादन बालने का काम भी हमारी सरकार जारा पड़ाय जाएगा और जैसे यहों पे सोया भी इन पे हम धान पे बोनस दिने की बात कर रहे हैं वो के वो ही MSP पे खरीदने के साथ हमने दूद के उपर भी बोनस दिने की उजना बनाई है कि हमारी सरकार के रहते रहते अगर किसी ने पसपालन किया खेती नहीं है तो उसके जीवन में भला होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए ये सरकार सब को लेके चलने के लिए लेकिन ये सारी बात कब होगी जब हमारे अपने बीच आज आपके बीच के मंत्री मैंने आपके भरोसे मंत्री बनाया है लेकिन जिस पकार से राम निवाज जी की विदान सबा में भी छबी है यहां छेत्र में भी छवी है इस इज़त को बनाय रखने का काम आप सब कहा है आने वाले चुनाव में राम निवास जी को आपको फिर विदान समा में भेजना है बोलो सब तयार है इधर से आवाय सब तयार है तो अपने स्थान पे खड़े हो जा दोनों हाथ की मुठी बांदो और हम सब संकल करो इस छेत्र के विकास के लिए हमारे सुजोग के मंत्री सिरी राम निवास रावजी को एक-एक व्यक्ति जब तक अपने मतादीकार का उप्योग करते वे विदान सवा में नहीं बेठेगा तब तक चेन से नहीं बेठेंगे बोलो सब तयार है तो बहुत भारत मता की भारत मता की भारत मता की बहुत बहुत धन्यवाद भारत मता कीज़े बहुत बहुत धन्यवाद माने नहीं डक्टर महन यादव जी पूर्पूर के वनभाग के कारिक्रम में शामिल हुए सिह मोहन यादव शौपूर को करोडों की सौगात मोहन यादव ने दी फिलाल